Good morning students, Sheridan PG College की Zoology की online class में आपका स्वागत है आज का हमारा टॉपिक है टेरेटो जैनेसिस हिंदी में इसे बोलते हैं विरूप उत्पत्ती ये टॉपिक B.S.C. सेकंड यर का टॉपिक है तो आइए शुरू करते हैं टेरेटो जैनेसिस विरूप उत्पत्ती सबसे पहले हम करेंगे इसका इंट्रोडक्शन यानि परिच्चे की टेरेटो जैनेसिस होता क्या है तो समाने व्यक्ति उरतिय परिवर्दन के परिणाम सवरूप समाने जीव का निर्मान होता है समान्य जीव का निर्माण समान्य सरंचना विकास यानि मौर्फो जैनेसिस पर ही निर्बर करता है अगर समान्य सरंचना विकास से थोड़ा सा परिवर्तन किसी भी कारण हो जाता है तो ए समान्य ब्रून का विकास और जनम होता है जिसे मौन्स्टर या टेरिटा कहते हैं यानि जो ब्रून होता है उसकी सरंचना में चेंज हो जाना परिवर्दन हो जाना ए समान्य सरंचना विकास के कारण ए ववस्थित परिवर्दन होता है और ए समान्य भ्रून का निर्मान होता है ऐसमाने स्थिती कई कारणों के कारण हो सकती है जैसे जीनो टाइप में ऐसमानेता विभेदन नए क्रम में ऐसमानेता वातावरन में ऐसमानेता तो ये इसके कारण हो सकते हैं पेरटा का निर्मान जनमजात कून निर्मान के परिणामसरूप होता है ऐसा परिवर्दन जिसमें सरंचना विकास ए नियमित हो जाए तथा मौन्स्टर भुरुन का निर्मान हो जाए उसे विरूप उत्पति या टेरेटोजेनेसिस कहती है जो भुरुन का क्या हो जाता है रूप बदल जाता है तो उसको विरूप उत्पति कहा जाता है विरूप उत्पत्ती में विभेदन प्रकरम ब्रुण में होता है पर विभेदन ऐन्यंतरित होता है विभेदन क्या चीज होती है सैल का विभाजन होना तो विभेदन ऐन्यंत होता है मतलब जो सैल होती है वो सही तरह से विभाजित नहीं हो पाती या ऐसमाने सरंचना विकास होता है जिससे क्या होती है जो सरंचना होती है वो एबनॉर्मल हो जाती है ऐसमाने हो जाती है और ऐसमाने बुरून का निर्मान हो जाता है विरूपुत्पत्ति जनतुओं में जनम के पश्चात भी हो सकती है एक तो जनम जात होती है मतलब जब जनम से पहले और जनम के बाद तो ये दोनों तरह से हो सकती है मनुश्य में और कई अन्य जन्तूओं में कुछ एविबेदित कोशी काएं प्रारंबिक परिवर्दन अवस्था में एक स्थान पर एकत्रित हो जाती हैं और अन्डाश्य व्रशन में जनम के पूर्व कैद हो जाती हैं तो क्या होगा एविबेदित कोशी काएं क्या होगा एकी स्थान पर इकठी हो जाती हैं और कहां पर हो सकती हैं वो अन्डाश्य और व्रशन में अंडाशय और व्रश्ण क्या है? मेल और फीमेल के जननंग जिनसे क्या बनेगे? अंडाणू और शुकराणू बनते हैं जिनसे आगे जीव की उत्पति होती हैं कोशीकाय बाद में व्यासक जीवन के दोरान एक छोटी सी व्रधी करती हैं इसमें सभी प्रकार की विभेदित कोशिकाएं होती हैं पर इनमें सरंचना विकास की शमता नहीं होती ये व्रदियां जो अंडाशय या व्रशन पर होती है इसको Paretomase कहा जाता है Paretomase में व्रदि बहुत कम होती है इनमें व्रदी उस समय रुक जाती है जब ऐ विभेदित कोशिकाएं भी विभेदित हो जाती है और ट्यूमर का निर्मान कर देती हैं ट्यूमर क्या चीज होती हैं गांठे बन जाती है ये अब शिष्ट कोशिकाएं जो ट्यूमर का निर्मान करती हैं इन में अनंत प्रचुरोध भवन की शमता होती है, प्रचुरोध भवन होता है कि अपनी संख्या को बढ़ाते जाना, तथा ये लगातार प्रचुरोध भवन में जाती है, जिससे ट्यूमर में व्रदी एन यमित होती है, तो ट्यूमर में क्या हो जाती है, व्रदी होती रहत और tumor malignant में परिवर्तित हो जाता है नाम सुना होगा अपने malignant और non-malignant तो ये बेलिंगनेंट प्रकार का है इस प्रकार की गॉनैड्स पर व्रदी को टेरेटो कार्सी नो मास कहा जाता है गॉनैड क्या चीज़ होती है वही जनानग अंडाश्य और व्रशन टेरेटो मास और टेरेटो कार्सी नो मास की कोशिकाई कैंसर कोशिकाओं में इस बात से भिन होती है कि इनमें समाने जिनोम पाई जाते है यानि कि जो कैंसर सेल्स होती है उससे वो डिफरेंट होती है अलग होती है टेरेटो मास वे टेरेटो कार्सीनो मास का निर्मान चूहों वे मनुष्यों में समानते देखा जा सकता है कुछ जन्तों में अंडानू जो ए निशेक जनन द्वारा परिवर्दित होते हैं उनमें बेटी उमर का निर्मान देखा जा सकता है ए निशेक जनन क्या होता है? बिना निशेचन के ही अंडे का परिवर्दन हो जाना टेरेटा वे टेरेटो मास के अध्यन को विरूपता विज्यान यानि टेरेटो लौजी कहा जाता है इसके अध्यन से दो लाब होते हैं फर्स्ट इसकी अध्यान के दवारा सरंचना विकास के छुपे रहसें को ग्याद किया जा सकता है यानि कि जो रहसें छुपे हुए हैं उनको सामने लाया जा सकता है और सेकंड इसकी अध्यान की सहायता से रसाइनों वैदवाईयों के विरूप उत्पती परबावों से बचा जा सकता है कुछ रसाइन, कैमिकल्स और जो दवाईया होती हैं जो विरूप उत्पती को बढ़ाती हैं उनके परबाव के बारे में भी जानकारी प्राप्त की जा स प्राप्ती है और उससे बचा जा सकता है देखिए अब आगे करते हैं factors affecting teratogenesis विरूप उत्पती को परबावित करने वाले कारक विरूप उत्पती क्या चीज़ है हमने देख लिया पढ़ लिया क्या होता है ऐसमाने भुरुण का विर्मान होना अब आता है विरूप उत् factions कहते हैं ये दो प्रकारके होते हैं फस्ट genetic और दूसने environmental जेनेटिकल होता है अनुमानशिकी और environmental होता है वाता वर्मिया तो सबसे पहले आएंगे genetical factors अनुमानशिकी है कारक तो विरूप उत्पती के परमुख अनुमानशिक कारक जीनो टाइप में कमी या उत्परिवर् परिवर्तन जीन्स के कारण होता है उत्परिवर्तन क्या होता है अचानक से परिवर्तन हो जाना जीनी सरंचरा में उपापचय की जनमजात तुरूटियां है अनुमांशिक एनियमित्ता या जीन्स में कमी के कारण होती है तो उपापचय की जो जनमजात तुरूटियां होती है वो अनुमांशिक एनियमित्ता के कारण भी हो सकती है या जीन्स में कमी के कारण भी हो सकती है फरस्ट आता है फैनिल कीटोन में है इंग्लिश में बोलते हैं इसको फैनिल कीटोन नूरिया तो मनुश्य में फैनिल कीटोन नूरिया फैनिल पाइरुविक अमल के संगरित होने के कारण होता है वैसमें मानसिक ऐसंतूलन हो जाता है मानसिक एसंतुलन यानि कि जो मस्तिश्क होता है वो सई धंग से काम नहीं कर पाता यह रोग एपरभावी जीन के कारण होता है और इसका जो सदोश जीन होता है वो पीपी के कारण होता है small pp फिर आता है डाउन सिंड्रोम डाउन सिंड्रोम नाम सुना होगा तो यह है एर लिंग सुत्रों ओटो सॉम्स में मिलने वाली एकादी सुत्रता है और इसमें कुल 46 गुन सुत्रों के स्थान पर गुन सुत्रों की संख्या 47 हो जाती है देखिए जो क्रोमोजोम्स होते हैं गुन सुत्र होते हैं दो तराके होती है एक तो A-Linx-Suter और दूसरे लिंग-Suter A-Linx-Suter होते हैं Autosomes 44 और जो लिंग-Suter होते हैं वो दो ही होते हैं Male के अंदर XY और Female के अंदर XX तो इसमें क्या होता है जो Autosomes होते हैं उसमें एक गुन-Suter की संख्या बड़ जाती है और 40 के जगा पर 47 हो जाते हैं जो अतिरिक्त गुंसूतर होता है वो 21, 25 हो सकता है किन्तु अधिकांश में 21 गुंसूतर ही अतिरिक्त होता है जिसके परिनाम सरूरू मानसिक मंदता आ जाती है तो मस्ठिश्क क्या होता है? अबनॉर्मल हो जाता है वो सही तरीके से काम नहीं कर पाता फिर आता है थर्ड सिकल सेल एनीमिया हिंदी में बोलते हैं इसको दाव कोशी का एर रखता तो यह है अफ्रीका और अमेरिका में बहुतायद से होने वाला अनुमानशिक रक्त रोग है रक्त रोग यानि कि बलड से संबंदित रोग इस रोग में आर बीसी ओक्सीजन के कम दाव पर दाव आकार सिकल शेप्ट हो जाती है यानि कि वैसे वो गोल होती है तो उससे इस रोग की वज़ा से उनका जो आर बीसी है उनका अकार क्या होता है बदल जाता है दबी हुई दाव कोशी का ए रखता एक ए परभावी लक्षन है जो ए परभावी जीन स्मॉल बीबी स्मॉल एच बी एच बी के कारण होता है यह रोग मुनिश्यों में दर्द, बुखार, सूजन, वैप, पीलिया उतपन करता है और वरक वरक यानि किडनी की कारण परनाली को विकरित कर देता है यानि उसको खराब कर देता है रोगी की 20 वर्ष की उमर प्राप्त करने तक मुरित्यू हो जाती है तो यह इस रोग के लक्षन है, सीकल सेल अनिमिया रोग फिर आता है हीमोफीलिया यह लिंग गुनसूतर परस्थित जीन्स के कारण होता है और यह परभावी लक्षन है अब आजाते हैं इन्वायरमेंटल फेक्टर्स तो वातावर्निया टेरेटोजन्स जैविक या एजैविक कारक हो सकते हैं विशानू परमुख रूप से जैविक कारक है रुबेला विशानू टेरेटोजन्स का परमुख उधारन है वायरस इससे संबंदित हैं एजैविक कारक परमुख रूप से विकिरन विकिरन होते हैं रैडियेशन्स, दवाईया, मैडिसिन्स, रसाइन, केमिकल्स और एसंतूलित अहार के कारण हो सकते हैं तो ये इसके परमुख कारक हैं या कारण है Next आता है कारसीनोजेनिसिस हिंदी में इसे कहते हैं कैंसर रुत्वत्ति तो कैंसर मुनिश्य में एक ऐसा रोग है जिसका कोई इलाज नहीं है ये पहले की बात थी, आजकल इसका इलाज है जब से कैंसर रोग की खोज हुई है, तब से जीवे ग्यानिक इस रोग पर विजय पाने में पूरंते सफलता नहीं मिली है कुछ हद तक हम सफल हुए है, पूरी तरह से सफल नहीं हुए यह रोग जीवन के किसी भी काल में हो सकता है कैंसर कोशिकाएं जीवन के प्रारंबी क अवस्था में परिवर्दित हो सकती है और निश्करी अवस्था में काफी लंबे समय तक रह सकती है वो बनना तो शुरू हो जाएंगी लेकिन वो active नहीं होती, inactive ही रहती है तब तक ये उत्प्रेरित होकर tumor में व्रदी ना करें मतलब जब तक ये tumor नहीं बनाती तब तक ये inactive रहती है, निश्क्रिया रहती है मनुश्य में कुछ cancer को परिवर्दित होने में 15 से 20 वर्ष लग जा पी है Cancer अधिकतर कशेरुकियों में पाया जाता है और इनका जीवनकाल अधिक होता है उन कशेरुकियों में ये अधिक पाया जाएगा जिनकी आयू लंबी चलती है, जीवनकाल अधिक होता है एक शेरुकियों में कैंसर बहुत कम देखा जाता है, कीटों में कैंसर उत्पती नहीं देखी गई, तो इंसेक्ट जो होते हैं उनके अंदर कैंसर नहीं होता Cancer tumor की उत्पती को cancer उत्पती कहते हैं यानि carcinogenesis कहते हैं तो tumor की उत्पती होना मतलब cancer उत्पती होना किशेरकियों में cancer tumor का निर्मान किसी भी अंग में हो सकता है और cancer tumor को निवन परकार बांट सकते हैं अब आ जाते हैं उसके परकार सबसे पहले carcinoma in epithelia epithelia में carcinoma second sarcoma in connective tissue muscles sarcoma seoji उत्तकव है पेशियों में थर्ड आता है osteosarcoma in bone तो bone होता है अस्थियां हडियां तो osteosarcoma अस्थियों में और फोर्थ है lymphoma और leukemia in hemopoietic glands तो lymphoma या leukemia hemopoietic hemopoietic ग्रंथियां कौन सी होती हैं प्लिया प्लिया और अस्थि bone marrow तो ये उनके अंदर तो cancer उत्त्ति किसी भी परकार के उत्तक में हो सभी में लक्षन समान होती हैं पहला क्या लक्षन है आनियमित और आनियंतरित व्रदी की शम्ता जो की आनिश्चित प्रचुरोद भवन की शम्ता यानि कोशी का विभाजन के कारण होती है तो क्या होता है कि ट्यूमर में अन्य अंत्रित व्रदी होती है ट्यूमर की जो संख्या है वो बढ़ती जाती है Next, Cancer लक्षनों के अन्वानशिक गुणों की शम्ता जो पुत्री कोशिकां में स्थाना अंत्रित किये जाते हैं यानि जो Cancer के लक्षन है वो अन्वानशिक है तो एक से दूसरे में चले जाते हैं ट्यूमर कोशिकां में गती की शम्ता होती है और यह उत्पत्ती के स्थान से अन्य स्थान की तरफ चली जाते हैं यानि कि शरीर के जिस अंग में ट्यूमर बना है जरूरी नहीं कि उसी अंग में रहे वो दूसरे किसी अंग में जा सकते हैं तो इसमें माईग्रेशन की पूरी इसको फ्रीडम होती है तो अलग स्थान पर जा सकते हैं नए प्रपोशी में स्थानांत्रन की शम्ता तो वो एक परपोशी से दूसरी में भी जा सकते हैं अब आता है factors of carcinogenesis तो cancer उत्पती के क्या कारण हो सकती है इसकी उत्पती अचानक हो सकती है मतलब कोई शाओर नहीं है कि इसी वज़ा से हो या ऐसे ही हो ये कभी भी हो सकता है इसकी उत्पती कुछ उत्परिवर्तन जैसे बहुतिक या रसाइनिक द्वारा हो सकती है बहुतिक कौन से होते हैं आइनकारी या विकिरन और रसाइनिक जैसे steroid या hydrocarbon के द्वारा कुछ resign भी cancer rutpon करते हैं और ऐसे resign जो cancer rutpon करते हैं उसको carcinogens कहते हैं स्टीराइड और तमबाकू परमुखर साइन है और ये कैंसर उत्पन करते हैं। विशाणू, विशाणू होता है वाइरस, वो कैंसर उत्पती के लिए उत्तरदाई हैं। बिटनेर विशानू, चुहों में, वैसीमियन विशानू, मनुश्य में कैंसर उत्पन करता है। विशानू के जीन्स, औंको जीन्स परपोशी के शरीर में परवेश करने के बाद परपोशी के जिनोम पर जुड़ जाते हैं और अन्वानशिक सूचना में परिवर्तन कर देते हैं। ट्यूमर व्रदी का एक अन्य कारण वातावरण भी होता है। सूरे के परकाश में अल्ट्रा वाइलट किरने आयनकारी विकिरन होती हैं जो त्वचा कैंसर उत्पन करती हैं। तो यूवी किरनों की वर्जा से भी त्वचा का कैंसर हो सकता है। मुनुष्य अपनी विबिन गतियों विदियों के द्वारा कैंसर उत्पन करता है मुनुष्य द्वारा उत्पन परदूशन निश्चित रूप से कार्सीनोजैनिक परबाब उत्पन करते हैं इसमें परमुख है रेडियो सक्रिय पदार्थ, कोल, डूल, एस्बेस टॉस, पे उध्योगों से उत्पन, पॉली विनायल उत्पाल तो ये सारे क्या काम करते हैं कैंसर उत्पन करने का कारण बनते हैं इसके अलावा सिग्रेट के हाइड्रोकार्बन्स तो सिग्रेट की वज़ा से भी कैंसर होता है तवच्छा और यकरत का कैंसर प्रमुख रूप से इनके द्वारा होता है तवच्छा स्किन का और यकरत होता है लीवर का क्योंकि जो चीज़े हम खाते हैं वो चीज़ें सीधे हमारे लीवर पर इफेक्ट करती हैं तो लीवर का कैंसर भी इसके द्वारा हो सकता है तो ये थे कारण कि किन किन वज़ा से कैंसर उत्पन होता है अब आती है कुछ सिधान्त तो कैंसर उत्पत्ती को समझने के लिए कई सिधान्त दिये गए है अब वो उन सिधान्तों को देखते है जो फस्ट आता है वो है सुमेटिक म्यूटेशन हाइपोथेसिस हिंदी में कहते हैं इसको काईक उत्परिवर्तन परिकल्पना फिर दूसरी वाइरल ट्रांसफॉर्मेशन हाइपोथेसिस विशानू ट्रांसफॉर्मेशन परिकल्पना थर्ड अनकोजीन हाइपोथेसिस अनकोजीन परिकल्पना और फोर्थ एपीजेनेटिक हाइपोथेसिस एपीजेनेटिक परिकल्पना तो ये चार सी दांत है किसको समझने के लिए दे गए हैं कैंसर की उत्तपत्य को तो इन में से oncogene परिकल्पना और epigenetic यानि की third और fourth परिकल्पना important है oncogene परिकल्पना के अनुसार जो विशानू जीन, विशानू जीन कौन है? वाइरल जीन ओनको जीन कशेर्कियों के जिनों में पाई जाते हैं उधारन के लिए रोयूस सारकोमा वाइरल जीन पक्षियों में वैस सभी मैलिंग नेट वरदी विशानु द्वारा होती है उनको जीन परपोशी के कुछ कारकों द्वारा कारसोजैनिक प्रबाव उत्पन करते हैं तो उनको जीन क्या करते हैं कारसोजैनिक प्रबाव उत्पन करेंगे प्रपोशी का श्वशन तंतर नश्ट हो जाता है और कोशिकाएं कार्सीनोजैनिक हो जाती है यानि कि वो कैंसर उत्पन करने में सक्षम हो जाती है और एपीजेनेटिक परिकलपना के अनुसार उत्परिवर्तन ट्यूमर के निर्माण में भाग नहीं लेते Epigenetic नियंत्रण विदी में गडबड के कारण ट्यूमर उत्पन होता है समान्य वस्था में ऐसे कई कारक होते हैं जो कोशी का विबाजन को रुके रहते हैं काईक कोशी काउं में जब प्रयाप्त संख्या प्राप्त हो जाती है तो कोशी का विबाजन क्या होता है रुक जाता है वहीं पर खतम हो जाता है Epigenetic नियंत्रण में गडबड से तो Epigenetic नियंत्रण जो होगा उसमें गडबड हुई तो उससे क्या होगा कि कोशी का विबाजन फिर से स्टार्ट हो जाता है कैंसर उत्पत्ति को एक रोग नहीं समझना चाहिए, यह एक epigenetic समस्या है, तो यह थे theories इसको समझने के लिए कैंसर उत्पत्ति को समझने के लिए, अब आते इसके treatment, treatment क्या चीज़ होती है, तो जो tumor कोशिकाए हैं, उनका इलाज, तो उनका इलाज, दो विदियों से करते हैं, फरली, जो first आती है, वो आती है, by somatic cell hyperdigestion technique, हिंदी में बोलते हैं, इसको काईक कोशिका संकरण तकनीक, तो इस विदि द्वारा क्या होता है, tumor कोशिका और समाने कोशिकाएं का संकरण, संकरण का मतला hybrid, संकरण करा कर, फिर से समाने अनुवांशिक सूचना को प्राप्त करना चाहिए, यानि कि tumor कोशिका और जो normal कोशिका है, दोन्नों का संकरण करा दिया, और फिर से क्या होगा, समाने अनुवांशिक सूचना को प्राप्त करना चाहिए, दूसरा, by control on unlimited cell division तो ए नियमित कोशी का विभाजन पर नियंतरन द्वारा क्यों? देखिए जो cancer होता है वो कोशीकाओं का बार-बार विभाजन होने से होता है तो अगर उस विभाजन को ही रोक देंगे तो भी इसका treatment किया जा सकता है तो ट्यूमर कोशीकाओं में ए नियंतरित कोशी का विभाजन होता है अते कुछ कारकों की सहायता से इस ए नियंतरित कोशी का विभाजन पर नियंतरन प्राप्त किया जाता है कई रिसाइनिक यानि रिसाइन ग्यात किये जाते हैं जिनके द्वारा कैंसर कोशिकां से किर्या करा कर कोशिका विभाजन को रोका जा सकता है। विज्यानिक कैंसर के टीकों की खोज के लिए कई परियोग कर रहे हैं वे बहुत कुछ सफलता प्राप्त की गई है। और आशा है कि शिग्र ही cancer के ठीके खोज लिये जाएंगे और इस रोग पर सफलता प्राप्त कर ली जाएगी तो पूरी तरह से क्या होगा कि हम इस रोग पर कंट्रोल कर सकते हैं आज कर बहुत सारी इलाज चल पड़ी हैं जिनकी वज़ा से क्या होता है भी cancer को starting stage में handle किया जा सकता है अगर शुरुवाती स्टेज में हमें पता लग जाए कि कैंसर है तो उसका ईलाज किया जा सकता है लेकिन अगर ज्यादा हो गया लास्ट स्टेज में पहुंच गया या second last में होता है तो cancer को control नहीं कर सकते तो उसके भी इलाज फोजे जा रहे हैं कि हो सकता है future में हम ऐसा treatment बना लें जिनसे cancer के रोगियों का 100% इलाज या treatment किया जा सकता है तो आज के लिए बस इतना ही अगली class में करेंगे अगला topic थैंक यू